फ्रेंस आप सभी का वेलकम है मेरे यूटूब चैनल सबके सब पर आज के इस फोटोशॉप के टीटूरियल में हम लोग सीखेंगे किसी भी फोटो का कलर प्रोफाइल चेंज करके अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो आपको कैसा रिजल्ट मिलेगा जैसा कि आप लोगों ने थमनेल में देखा है हमने सिर्फ इस फोटो का कलर प्रोफाइल चेंज किया है अभी ये नॉर्मली sRGB में है आपको दिखाता हूँ ये फोटो का जो कलर प्रोफाइल है वो sRGB है आप यहाँ नीचे देख सकते हैं sRGB इसका कलर प्रोफाइल है मैं सिर्फ इसके कलर प्रोफाइल को ही चेंज करूँगा और उसके बाद आप देखेंगे इसका रिजल्ट तो कलर प्रोफाइल चेंज करने के लिए हम लोगों को यहाँ से सेलेक करना है और यहाँ पर आप देखेंगे assign प्रोफाइल है और convert to प्रोफाइल है दो चीज़े हैं यहाँ पर आपको सेलेक करना है जब आप assign प्रोफाइल सेलेक करेंगे तो देखें यहाँ selected है working RGB और इसके अंदर जो कलर प्रोफाइल है वो है sRGB और लास्ट टाइम हमने जो यूज किया था वो ESRGB यूज किया था अगर आप इसको सेलेक कर लेते हैं तो इसका रिजल्ट ये आता है और अगर आप यहां से OK कर लेते हैं तो ये चेंज हो जाता है sRGB से ESRGB में लेकिन आपको जो फोटो चाहिए वो sRGB ही चाहिए उस कंडिशन में आपको कुछ और सेटिंग्स करना होगा अगर आप उस सेटिंग्स को अपलाई करते हैं तो फिर आपका फोटो sRGB में भी रहेगा लेकिन आप कलर प्रोफाइल उसका चेंज कर पाएंगे उसका तरीका कुछ और है उसके लिए हम लोगों को इसकी एक कॉपी बनानी होगी तो कंट्रोल जेसे कॉपी करेंगे और उसके बाद इस लेयर पर राइट क्लिक करके यहां से convert to smart object कर लेंगे और इस thumbnail पर double क्लिक करेंगे so that यह अलग से एक tab में open हो जाए और उसके बाद इस image में जो भी changes करेंगे हमें अलग से इस smart object के अंदर वो changes मिल जाएगा तो हम लोग यहां पर आएंगे और इसके बाद हम लोग जाएंगे यहां edit के अंदर और यहां से assign profile यहां से आप ok कर लें और उसके बाद यहां से color profile change करें अगर आप इस पर click करके देखेंगे तो आपके इस system में बहुत सारे color profile होंगे आप किसी को भी select कर सकते हैं जो आपको बहतर लगे आप इस पर click करेंगे और drop down से नीचे आएंगे तो आपको बहुत सारे colors यहां पर और उसके बाद यहां से ok कर लेते हैं अब हम लोगों को यहां से सिर्फ इस file को save करना है इस पर click करेंगे तो हमारे original document में यह change हो जाएगा आप देख सकते हैं यह change हो गया है और नीचे अगर आप इसके document में check करेंगे तो यह srgb ही है इसमें changes नहीं हुआ है तो अब color profile change कर करना चाहते हैं smooth करना चाहते हैं तो आप इस layer पर double click करेंगे layer style के अंदर आएंगे और यहां पर आपको यह जो नीचे underlying layer है इसको use करना चाहिए तो आप इस slider को click करके right के तरफ ले कर जाएंगे और alt press करके इसको break कर देंगे यह break करने के बाद इसको right के तरफ ही ले कर slider था इसको हम लोग last में ही रखेंगे यहां पर अब आप इस slider को adjust कर सकते हैं जहां पर आपको लग रहा है perfect है यह देखें यहां पर ठीक है अब हम लोग okay कर लेते हैं अब आप देखें before after तो यह है before and after before and after तो जब भी आप photo editing करें तो आप color profile को भी एक बार check कर लिया करें अगर आपको लगता है कोई landscape image है या कोई भी इस तरह की images है तो उसको एक बार color profile चेंज करके जरूर देख लिया करें और अगर आप चाहते हैं color profile के बारे में अच्छे से सीखना या Photoshop को अच्छे से जानना चाहते हैं photo editing सीखना चाहते हैं तो मेरे premium class जो online पर available है आप उसको ज़रूर जोईन कर लीजे जोईन करने के लिए मैंने contact number और email ID description में दे दिया है आप जब चाहे मुझे call करके जोईन कर सकते हैं और किसी तरह का कुछ confusion है तो comment box में पूछे उसका solution ज़रूर ले कराऊंगा तो friends मिलते हैं next video में तक तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया thank you so my friends